तो फाइनली ढूंढ लिया आपने। हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा क्लास टेन मैथमेटिक्स और हरियाणा बोर्ड यानी HBSE का जो सिलेबस है दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए कम किया गया है। तो अभी बात करेंगे हम, जो सिलेबस है वो English Medium स्टूडेंट्स के लिए है। हिंदी मीडियम और English Medium का अलग अलग कर रखा है मैंने, क्योंकि बोर्ड वालों ने क्या किया, एक ही सिलेबस डाला है और उसमें कुछ बुक्स जो है हिंदी मीडियम वालों की डाल दी, कुछ English Medium वालों की, और जिससे बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो रहा है। सो यहाँ पे हम बात करेंगे Class 10th mathematics के सिलेबस English Medium वाले स्टूडेंट्स के लिए हरियाणा बोर्ड का। सीबीएसई वालों के लिए अलग से बनाऊंगा मैं वीडियो, और शायद कुछ दिनों बाद देखोगे बन भी जाएंगी। आप चेक कर लेना एक बार प्लेलिस्ट के सेक्शन में जाके अगर सीबीएसई से हो। अब बात करते हैं चलो Deleted Syllabus के बारे में। तो आपको जो चैप्टर वन है उसकी एक्सरसाइज वन पॉइंट वन को काट देना है, ये एग्जाम्स में नहीं आएगी। चैप्टर टू की एक्सरसाइज टू पॉइंट थ्री को काट देना, वो एग्जाम्स में नहीं आएगी। चैप्टर थ्री एक्सरसाइज थ्री पॉइंट फाइव इसको हटा देना, मतलब जो जो बता रखा है यहाँ पे वो सारा डिलीटेड किया गया, वो एग्जाम्स में नहीं आने वाला आपका, टेंशन मत लेना। बहुत ज़्यादा सिलेबस हटाया गया आपका, जो टफेस्ट पोर्शन थे मैथमेटिक्स के वो हटाए गए हैं। आगे बस देखते जाओ। चैप्टर फोर के अंदर एक्सरसाइज फोर पॉइंट थ्री को हटा देना है। चैप्टर फाइव में से एक्सरसाइज फाइव पॉइंट थ्री का जो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन से लेके ट्वेंटी तक हटाने हैं, पूरी एक्सरसाइज नहीं हटेगी यहाँ पे आपकी। फाइव पॉइंट थ्री के अंदर क्वेश्चन फिफ्टीन टू ट्वेंटी, पाँच क्वेश्चन हटाए गए हैं सिर्फ। और यहाँ पे से शायद से एक क्वेश्चन हर बार इस मतलब जो ये क्वेश्चन हटाए हैं इनमें से हर बार एक क्वेश्चन आता था, मतलब उस कंसेप्ट को लेके। सो आप थोड़ा सा चेकआउट कर लेना, फाइव पॉइंट थ्री पे थोड़ा ध्यान देना, शायद हो सकता है शुरुआत के क्वेश्चंस में से ये एग्जाम्स में दे दे। अब जो है चैप्टर सिक्स देखो, थ्योरम सिक्स पॉइंट सिक्स और सिक्स पॉइंट नाइन रिमूव्ड। अब यहाँ पे कंफ्यूज मत हो जाना आप लोग, कहीं एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट सिक्स और सिक्स पॉइंट नाइन अगर हो तो पता नहीं, तो एक्सरसाइज नहीं है ये, ये थ्योरम है। एग्जाम्पल्स के बीच में मिलती है आपको, नाम लिखा मिलेगा थ्योरम सिक्स पॉइंट सिक्स, थ्योरम सिक्स पॉइंट नाइन। तो वो जो दो थ्योरम है सिक्स पॉइंट सिक्स और सिक्स पॉइंट नाइन, ये दो थ्योरम को आपको हटा देना है। और उसके ऊपर जो बेस्ड क्वेश्चन होंगे, थ्योरम हटाई है तो ऑब्वियस सी बात है जो क्वेश्चन होंगे उसके ऊपर बेस्ड वो भी हट जाएंगे, तो वो क्वेश्चंस और वो थ्योरम्स हटा देनी है आपको, वो एग्जाम्स में नहीं आएंगी। चैप्टर सेवन में एक्सरसाइज सेवन पॉइंट थ्री हटानी है। चैप्टर एट के अंदर से एक्सरसाइज एट पॉइंट थ्री हटा देनी है। चैप्टर इलेवन में एक्सरसाइज इलेवन पॉइंट वन और यहाँ पे सिर्फ question number two to seven, दो से सात नंबर तक के हटाने हैं। अब सो पहला क्वेश्चन और उसके सात नंबर के बाद के क्वेश्चन आपको करने हैं एग्जाम्स के लिए। तो कौन से क्वेश्चन हटाने हैं, दो से सात। और अब चैप्टर ट्वेल्व के अंदर 12.2 एक्सरसाइज हटानी है और क्वेश्चन सेवन रिमूव। इस पूरी एक्सरसाइज नहीं है, सिर्फ इसका क्वेश्चन सेवन रिमूव हुआ है, एक ही क्वेश्चन हटाया गया है बारह पॉइंट दो से। वैसे HBSE वालों ने बहुत मेहनत कर दी एक क्वेश्चन हटाने में, इसको भी ना हटाते क्या फ़र्क पड़ता। चलो अब चैप्टर थर्टीन देखते हैं, एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट फोर। तो थर्टीन पॉइंट फोर पूरी एक्सरसाइज हटाई गई है और चैप्टर नंबर फोर्टीन के अंदर स्टेप डेविएशन मेथड को हटाया गया है, एक्सरसाइज फोर्टीन पॉइंट फोर को हटाया गया है। अब मेरे को ये ध्यान नहीं है अभी फिलहाल के टाइम पे कि स्टेप डेविएशन मेथड एक्सरसाइज 14.4 में था कि किसी और चैप्टर किसी और एक्सरसाइज में पड़ता है, बट हाँ चेक कर लेना एक बार, स्टेप डेविएशन मेथड हटाया गया है और अगर वो 14.4 में है तो 14.4 पूरी हटी है, और अगर किसी और मतलब एक्सरसाइज के अंदर है स्टेप डेविएशन मेथड तो स्टेप डेविएशन मेथड हटाना है, और उसके अलावा उसके ऊपर बेस्ड जितने भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में आने थे वो हट जाएंगे। स्टेप डेविएशन मेथड से कोई क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में नहीं आएगा। उम्मीद करता हूँ आपका डाउट्स क्लियर हो गए होंगे HBSE वालों का कि क्या सिलेबस रहने वाला है टेंथ मैथमेटिक्स दो हज़ार बीस इक्कीस के एग्जाम्स के लिए। आप वीडियो को शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों के साथ, भेज दोस्तों के पास भेज देना ताकि उनके भी डाउट्स क्लियर हो सकें, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि कोई नया अपडेट अगर HBSE की तरफ से आता है तो मैं आपको इंस्टेंट दे पाऊँ और आपको पता लग जाए, आप कोई अच्छी जानकारी आपके काम की हो वो मिस ना कर बैठो। तो घंटी भी दबा लेना साथ के साथ।